Good morning all of you. मैं आज कक्षा दो के लिए हिंदी वन में पाठ पाँच पढ़ाने जा रही हूँ। पाठ पाँच एक कविता है। इस कविता का नाम है बादल। बच्चों, बादल रुई के गोले की भांति इधर उधर घूमता रहता है। आसपास के बादल के छोटे टुकड़े जब एक साथ जुड़ जाते हैं, तब उनका आकार बड़ा हो जाता है और रंग भी सफ़ेद से बदलकर काला सा बन जाता है। काले बादल का एक बड़ा टुकड़ा दूसरे टुकड़े से टकराते ही बिजली चमकने और गरजने लगती है। बादल के अंदर भरे पानी के कण बारिश की बूंदें बनकर नीचे गिरने लगती हैं, टप टप टप। बच्चों, बादल धरती, किसान और मोर आदि के लिए अलग अलग खुशियाँ लेकर आता है। बादल तो एक ही होता है, मगर उसमें सबको अलग अलग आकृतियाँ दिखती हैं। सबके मन में अलग अलग भाव उठते हैं। बादल का मतलब सबके लिए अलग अलग कैसे होता है, आइए यह कविता पढ़कर जानें। दूर देश से आते बादल, काले बादल भूरे बादल। कवि कहते हैं कि ये बादल बहुत दूर से आते हैं और अपने अंदर जल एकत्र करके यह काफ़ी लंबी दूरी तय करके ये बादल आते हैं और इनमें कुछ काले रंग के होते हैं और कुछ भूरे रंग के होते हैं। आसमान में घूमा करते पागल से मत वाले बादल। आसमान में इधर उधर घुमड़ते हुए बादल ऐसे प्रतीत हो रहे हैं मानो मतवाला पागल घूम रहा है। अर्थात हवा के साथ बादल इधर से उधर घूम रहे हैं। बजा बजा कर ढोल नगाड़े सज धज कर हैं आते बादल। कवि कहते हैं कि जब बादल काले और घने हो जाते हैं और आपस में टकराने से जो ध्वनि उत्पन्न होती है, तब ऐसा प्रतीत होता है जैसे ढोल नगाड़े बज रहे हों। झूम झूम कर मोर नाचते, उमड़ घुमड़ जब आते बादल। बच्चों, जब पूरे आसमान में बादल छा जाते हैं, तब मोर खुश होकर, प्रसन्न होकर नाचने लगते हैं। वह अपने पंखों को फैलाकर खुशी को प्रदर्शित करते हैं।
सागर से गागर भर लाते, झमझम जल बरसाते बादल। समुद्र से भरकर लाए गए जल को बादल बारिश की बूंदों के रूप में बरसाते रहते हैं। धरती पर हरियाली लाते, सबकी प्यास बुझाते बादल। कवि कहते हैं कि बादल तपती हुई धरती की प्यास बुझाकर उसे हरा भरा कर देती है, अर्थात धरती पर हरियाली छा जाती है। धरती पर पानी को तरस रहे पेड़ पौधे भी झूमने लगते हैं। धरती पर रह रहे जीव जंतुओं और पेड़ पौधों सभी को गर्मी से राहत मिल जाती है। बच्चों, इस पाठ से हमें यह शिक्षा मिलती है कि बादलों की तरह सबके मन को खुश करना चाहिए, स्वयं खुश रहना चाहिए, मस्त रहना चाहिए। बादल परोपकार के लिए जल बरसाते हैं, वे अपनी ही वर्षा से उगाया गया अन्न ग्रहण नहीं करते हैं। बच्चों, इस पाठ का सभी अभ्यास कार्य मैं अपने जूम क्लास में करवाऊंगी। Thank you.